Hello investor, welcome back to my YouTube channel digital service. दोस्तों, इस वीडियो में आज हम डिस्कशन करने वाले हैं एक ऐसे स्टॉक्स के बारे में जो कंपनी एक ऐसे बिजनेस पर काम कर रही है जहां पर कई सारे बड़े इन्वेस्टर या छोटे निवेशक लगातार उस कंपनी के जो भी पीयर्स हैं उनको बाय करने की कोशिश करे करते रहते हैं। कंपनी बहुत छोटी कंपनी है, लेकिन कंपनी के फंडामेंटल वाकई काबिल तारीफ़ हैं। प्रमोटर के पास अच्छी खासी होल्डिंग है और कंपनी आगे चलकर एक अच्छे रिटर्न दे सकती है, ऐसा मेरा मानना है। तो चैनल पहली तो चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। इसके अलावा हमारा वीडियो आया था दो दिन पहले जिसमें हमने मेन फोकस किया था सुवेन लाइफ साइंस के ऊपर, जो हमें टारगेट यहाँ पर दिए थे ऑलमोस्ट उस टारगेट के आसपास स्टॉक हमें ट्रेड होता हुआ दिखाई दे रहा था। तो जो भी निवेशक इस स्टॉक को होल्ड कर रहे हैं सुवेन लाइफ साइंसेस को, वो इसे होल्ड एंड कंटिन्यू यहाँ पर कर सकते हैं। जो भी स्टॉप लॉस मैंने कहे थे और जो टारगेट दिए थे वो आपको यहाँ पर फॉलो करने हैं। कंपनी का नाम आप लोगों के सामने स्क्रीन पर आ चुका है, नाम देख लेना ही काफ़ी यहाँ पर नहीं होता है। यहाँ पर और भी कुछ पैसे पॉइंट्स मैं यहाँ पर बताने वाला हूँ जो आप सभी जो रिटेल निवेशक हैं उन सभी के लिए जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। सबसे पहले अगर कंपनी की बात करें तो कंपनी आज से नहीं, करीब आज से करीब 30-35 साल से इस इंडिया के अंदर काम कर रही है। कंपनी इनकॉर्पोरेट हुई थी 1987 में मिस्टर निरांजन लाल दाता और उनकी फैमिली के द्वारा। इसके अलावा कंपनी करती क्या है, कंपनी जो है इंगेज्ड है processing crude and refined edible oil, वनस्पति घी, मस्टर्ड ऑयल और इसके अलावा यहाँ पर कुछ और भी बिजनेस कंपनी करती है जिसके अंदर यहाँ पर अगर आप देखें तो विंड पावर एनर्जी के जनरेशन में भी कंपनी यहाँ पर लगी हुई है। उसके अलावा एक बिजनेस इनका और है, यहाँ पर ये क्रॉकरी के आइटम्स भी बनाते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि fine bone china crockery and high tension porcelain insulators. तो यहाँ पर कंपनी जिस बिजनेस में कर रही है तो एक डाइवर्सिफाइड यहाँ पर बिजनेस कंपनी का हमें होता हुआ दिखाई दे रहा है। अब यहाँ पर कंपनी के जो मैंने पैरामीटर्स बताए थे, यहाँ पर कंपनी के अगर आप बात करें कि जो प्रोडक्ट्स इनके आते हैं मार्केट में किस नाम से आते हैं, तो यहाँ पर अगर हम बात करें इनके जो एडिबल ऑयल्स हैं, इसके अंदर जो वनस्पति घी हैं, इनका जो ब्रांड नेम है स्कूटर, चांसलर, ओलिगो, शिव सिकंदर, नीरज और हनुमान जी के नाम से यहाँ पर इनके प्रोडक्ट हमें सेल होते हुए दिखाई देते हैं मार्केट के अंदर। इसके अलावा सेरेमिक डिवीज़न में ये fine bone china, tableware, decorative ceramic items, grey insulators and S T porcelain insulators में कंपनी यहाँ पर काम कर रही है। तो कंपनी का बिजनेस मॉडल काफ़ी स्ट्रॉन्ग हमें यहाँ पर नज़र आ रहा है। इसके अलावा जो इनका रेवेन्यू वाइज अगर हम सेगमेंट देखें, जो फाइनेंशियल ईयर 2020 का डेटा यहाँ पर हमें दिखाई दे रहा है, इन्होंने करीब वेजिटेबल ऑयल से 67% का रेवेन्यू, ऑयल केक से 16% का रेवेन्यू, वनस्पति घी से 11% का और ऑयल सीड से यहाँ पर 3% का बेसिकली यहाँ पर रेवेन्यू जनरेट होता हुआ दिखाई दे रहा था। और यहाँ पर इनकी जो मार्केट कैप है, देखिए बहुत छोटी मार्केट कैप है, लेकिन यहाँ पर कुछ ऐसे इंटरेस्टिंग इंटरेस्टिंग पॉइंट यहाँ पर मैं आप लोगों के सामने भी कंपेयर करने वाला हूँ, जिसको देखकर आप लोग बहुत ज़्यादा यहाँ पर शौक भी होने वाले हो। तो मार्केट कैप 300 करोड़ की है, करंट प्राइस चल रहा है 936। यहाँ पर अगर आप हाई की बात करें तो दो हज़ार पाँच सौ तिरपन तैंतीस रुपये का हाई भी यहाँ पर हमको लगता हुआ दिखाई देता है। 52 वीक हाई की बात यहाँ पर चल रही है। अगर इसके ऑल टाइम हाई की बात करें तो एक समय यह स्टॉक हमें ज़्यादा नहीं, अगर आप करीब एक साल से डेढ़ साल पीछे जाओगे तो करीब हमको इक्यावन सौ रुपये के आसपास ये स्टॉक हमको ट्रेड होता हुआ दिखाई दे रहा था। लेकिन उसके बाद यहाँ पर स्टॉक में ज़बरदस्त गिरावट हमें देखने को मिल रही है और करंटली यहाँ पर स्टॉक 936 के प्राइस रेंज पर ट्रेड होता हुआ दिखाई दे रहा है। अगर हम इनके पीयर से यहाँ पर इनकी कंपैरिजन करते हैं तो इस जो स्टॉक है हमको अपने इंट्रिंसिक वैल्यू के काफ़ी आसपास ट्रेड होता हुआ दिखाई भी दे रहा है। यहाँ पर स्टॉक ट्रेड कर रहा है मात्र 8.5 के मल्टीपल पी पर। बुक वैल्यू यहाँ पर आप देख सकते हैं एट हंड्रेड सिक्सटी सेवन रुपीज़ की यहाँ पर दिखाई दे रही है। रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड और रिटर्न ऑन इक्विटी 20 और 22 काफ़ी शानदार है, जो बहुत ही रेयर दिखाई देते हैं आपको अगर आप किसी small cap micro cap type की कंपनी को की एनालिसिस कर रहे होते हैं। दस रुपये की फेस वैल्यू है, भविष्य में कभी भी ये स्टॉक आपको स्प्लिट देखकर रिवार्ड भी यहाँ पर दे सकता है। यहाँ पर जो सबसे इंटर जो इंटरेस्टिंग डेटा यहाँ पर जो मैं बता रहा था आप लोगों से, वो यहाँ पर अगर आप देखिए तो इनका अगर आप पाँच साल का डेटा देखें प्रॉफिट ग्रोथ का, तो इन्होंने पाँच साल में करीब करीब 43% के सी ए जी आर से प्रॉफिट ग्रोथ हमें दिखाया है। तो यहाँ पर जो बड़ी बड़ी कंपनियाँ मार्केट के अंदर लिस्टेड हैं, जैसे कि ए डब्ल्यू एल, जिसे हम Adani Wilmar के नाम से भी जानते हैं, उसके बाद पतंजलि फूड है यहाँ पर। अगर जो एक मार्केट लीडर हैं जिनकी मार्केट कैप इससे हज़ारों गुना बड़ी है, लेकिन यहाँ पर अगर हम अभी आगे यहाँ पर कवर करेंगे कि अगर आप उनका प्रॉफिट ग्रोथ देखेंगे लास्ट पाँच साल का डेटा, तो उसके मुकाबले काफ़ी कम हमें दिखाई दे रहा है। यानी कि जो बड़ी बड़ी कंपनियां हैं जिनका मार्केट कैप काफ़ी बड़ा है, उसके मुकाबले इस कंपनी के प्रॉफिट जो ग्रोथ हैं पाँच साल का जो डेटा दिखाई दे रहा है उन कंपनी से काफ़ी ज़्यादा बेहतर हमें दिखाई दे रहा है, इसलिए ये स्टॉक जो है हमारे रडार पर आया हुआ है। अब यहाँ पर अगर हम बात करें Adani Wilmar, Patanjali फूड या गुजरात अंबुजा एक्सपोर्ट, जिसको भी मैंने कई बार वीडियो में आप लोगों से पर्टिकुलर वीडियो तो नहीं आया है, लेकिन कई स्टॉक्स में यहाँ पर मैं कवर भी करता रहता हूँ। तो यहाँ पर अगर आप Adani Wilmar का प्राइस अर्निंग रेशियो देखिए तो 97 के मल्टीपल पी पर ट्रेड कर रहा है, पतंजलि 50 के ऊपर मल्टीपल पर ट्रेड कर रहा है पी पर, और Vijay solvex मात्र 8 के मल्टीपल पी पर ट्रेड करता हुआ हमें दिखाई दे रहा है। वहीं पर अगर आप इनका रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड देखें तो जो लार्ज कैप कंपनियाँ हैं उनसे बेहतर यहाँ पर हमको नज़र आ रहा है। तो यानी कंपनी काफ़ी अच्छा कारोबार हमें करते हुए नज़र आ रही है, क्योंकि यहाँ पर इनके सेल्स प्रॉफिट लगातार बढ़ता हुआ हमें यहाँ पर दिखाई दिया है। तो अभी यहाँ पर आप एक प्रश्न पूछ सकते हैं कि सर आखिर इतना सब कुछ अच्छा है तो स्टॉक 5000 के लेवल से नीचे क्यों गिरा? तो देखिए इसका भी यहाँ पर जो सीधा सीधा यहाँ पर आप देख सकते हैं डेटा यहाँ पर कि इनकी जो सेल्स अगर आपने देखी होगी जून 2021 से सितंबर 2021 में लगातार स्तर पर बढ़ती हुई नज़र आ रही थी, करीब 600 करोड़ से बढ़कर 800 करोड़ के आसपास हमें जाती हुई दिखाई दी थी। जून में छः सौ सत्तावन करोड़ की और सितंबर में पाँच सौ पचासी, यानी कि क्वार्टर ऑन क्वार्टर अगर देखें तो इनकी जो सेल्स है हमको थोड़ी सी डिक्लाइन होती हुई दिखाई दे रही थी, जिसकी और इनका जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन भी जो हमको करीब तीन परसेंट से ऊपर का दिखाई दे रहा था वो भी एक सवा परसेंट के आसपास जाता हुआ दिखाई दे रहा है, जिसकी वजह से स्टॉक यहाँ पर थोड़ा सा प्रेशर में हमें जाता हुआ दिखाई दिया है। लेकिन वहीं पर अगर हम बात करें इनके नेट प्रॉफिट की, वो थ्री तीन करोड़ चार करोड़ के आसपास हमें दिखाई दे रहा था, जो कि अभी कितना है साढ़े सात करोड़ का। और इसके अलावा यहाँ पर अगर आप इनकी सेल्स देखें ईयर ऑन ईयर बेसिस के ऊपर तो 606 करोड़ की सेल्स रहा करती थी मार्च 2011 में, जो कि यहाँ पर मार्च 2022 का जो डेटा है 2716, यानी कि ईयर ऑन ईयर बेसिस के ऊपर इनकी सेल्स हमको लगातार इंक्रीज होती हुई दिखाई दे रही हैं। अभी का जो ये क्वार्टर है पूरा कंप्लीट नहीं हुआ है, उसमें भी इन्होंने करीब दो हज़ार छः सौ अठहत्तर करोड़ की सेल्स कर कर दिखा दी है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन भी अगर इनका साल दर साल डेटा देखें तो दो परसेंट का है, जो कि पहले चार परसेंट का रहा करता था। लेकिन सिर्फ इसी कंपनी का ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन नहीं गिरा है, जो कि लार्ज कैप कंपनियां जो कि मैंने बताया पतंजलि या फिर Adani Wilmar लिमिटेड, उनका भी जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन है वो दो परसेंट का ही आसपास हमें दिखाई देता है। जाकर आप लोग स्टडी खुद की कर लीजिएगा, जो मैंने डेटा दी है ये बिल्कुल फैक्ट डेटा है, एक बार आप चाहो तो यहाँ पर खुद के एनालिसिस भी कर सकते हो। जिसकी वजह से इनका जो शानदार प्रॉफिट ग्रोथ है, इनका जो अर्निंग पर शेयर है अगर आप देखें तो दो सौ, एक सौ उनहत्तर, एक सौ नौ, यानी कि क्या ज़बरदस्त ईपीएस इन्होंने बढ़ाया है, क्योंकि इन्होंने प्रॉफिट जो इनका ऑपरेटिंग प्रॉफिट ग्रोथ है वो काफ़ी शानदार हमें नज़र आ रहा था। सिर्फ इसी में यहाँ पर प्रॉफिट जो इनका दिखना आप देखें लास्ट कम माफ़ करिएगा, कंपाउंड प्रॉफिट जो ग्रोथ इनका है यहाँ पर अगर 10 साल का डेटा देख रहे हैं तो 36% के, 5 साल में करीब 43% से, 3 साल में 62% के। अभी के लिए क्या हुआ, थोड़ा सा डाउन है, जिसकी वजह से जो स्टॉक है हमको गिरता हुआ दिखाई दे रहा है। तो यहाँ पर जो लोग न, जिन लोगों ने स्टॉक को ऊपर के लेवल से बाय किया होगा तो यहाँ पर ज़रूर वो थोड़ा सा घबराए हुए हैं, लेकिन आप लोग चाहो तो इस स्टॉक को इस प्राइस पर ऐड कर कर भी चल सकते हो। एक बात और बताना चाहता हूँ, बहुत ज़्यादा वॉल्यूम इस स्टॉक में दिखाई नहीं देते हैं, तो एक साथ बहुत बड़ी क्वांटिटी यहाँ पर आप बाय भी नहीं कर सकते हैं। तो धीरे धीरे दस दस करके पंद्रह पंद्रह बीस बीस जैसे भी कन्वर्टेबल जो भी आपको कंफर्ट जोन लगे आपको, तो यहाँ पर आप दस से बीस स्टॉक को अपने पोर्टफोलियो में बाय कर कर यहाँ पर चल भी सकते हो हर एक गिरावट में। और यहाँ पर जो करंट प्राइस है इस पर भी स्टॉक को बाय कर सकते हो। अब इतनी छोटी कंपनी होने के बावजूद जिनका मार्केट कैप मात्र 300 करोड़ का है, रिजर्व कितना है 300 करोड़ के आसपास। 300 करोड़ तो थोड़ा सा कहना गलत होगा, 275 करोड़ का, जो कि आप अगर देखें तो साल दर साल हमको बढ़ता हुआ दिखाई दिया है, तो जो कि बहुत ही अच्छी बात है किसी भी कंपनी के लिए। तो यहाँ पर ये ज़रूर पॉइंट आप लोग फोकस में रखिएगा कि इनका जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन है वो भी दो परसेंट के आसपास है, जो कि बड़ी-बड़ी कंपनियों का है, और साथ ही साथ रिजर्व भी इन्होंने अपना बढ़ाया है। और इनके जो कर्ज़ हैं, कर्ज़ थोड़े से बढ़ते हुए नज़र आ रहे थे, लेकिन यहाँ पर थोड़ा सा इन्होंने अपना कर्ज इस साल के जो क्वार्टर अभी जो पूरा डेटा सामने नहीं आया है उसमें इन्होंने अपने कर्ज को भी थोड़ा सा यहाँ पर कम किया है। और यहाँ पर कंपनी का नेट कैश फ्लो भी देखें तो वो भी पॉजिटिव है 143 करोड़, जो कि बहुत बड़ी-बड़ी कंपनियों में आपको इस तरह के नेट कैश फ्लो भी ज़्यादातर नेगेटिव ही दिखाई देते हैं। तो हर एक पैरामीटर में यहाँ पर कंपनी काफ़ी अच्छा कर रही है। और यहाँ पर इनका जो डेप्टर डेज है सिक्स का है, इन्वेंट्री डेज नाइनटीन का है, डेज पेबल है चार का, कैश कन्वर्जन साइकिल ट्वेंटी वन की है, वर्किंग कैपिटल डेज है ट्वेंटी थ्री का। मतलब हर एक डेटा काफ़ी शानदार है। अगर आपको debtor days, inventory days, days payable नहीं पता, कमेंट बॉक्स में कमेंट ड्रॉप करिएगा, इसके ऊपर एक सेपरेट वीडियो भी यहाँ पर मैं बना दूंगा। और यहाँ पर दूसरी बात आती है प्रमोटर। प्रमोटर के पास जो होल्डिंग है sixty seven, sixty eight percent के आसपास ये होल्ड कर रहे थे जून 2020 के आसपास, दिसंबर 2020 या 2020 का जो भी यहाँ पर 21 तक जो है इन्होंने अपना अपनी होल्डिंग को बरकरार रखा था। लेकिन यहाँ पर थोड़ी सी माइनस से प्रॉफिट बुकिंग इन्होंने करी है, जो कि करना लाजमी था, क्योंकि यहाँ पर स्टॉक ने काफ़ी अच्छे सादा रिटर्न बनाकर भी दिए थे। एफ I eyes की बात करें तो यहाँ पर ये स्टॉक उनके रडार पे आया था और उन्होंने यहाँ पर माइनस की होल्डिंग को भी यहाँ पर रखा हुआ है मात्र zero point zero three percent से। तो यहाँ पर जो कि मैंने बताया था Adani Wilmar, तो यहाँ पर अगर आप इनका लास्ट पाँच साल का डेटा देखते हैं प्रॉफिट का, तो उनतीस परसेंट यानी तीस परसेंट के आसपास के सी जी आर से इन्होंने प्रॉफिट ग्रोथ दिखाया है। और वहीं पर जो Patanjali foods है उन्होंने ट्वेंटी वन परसेंट के सी ए जी आर से यहाँ पर प्रॉफिट ग्रोथ दिखाया है। तो क्योंकि एक मार्केट लीडर हैं, बहुत बड़ी कंपनी है, उसके कंपैरिजन में जो यहाँ पर Vijay solvex की बात मैंने करी है वो काफ़ी अच्छा परफॉर्म करते हुए नज़र आ रहे हैं। तो ज़रूर भविष्य में अगर आप एक ऐसे स्टॉक की तलाश में हैं जो आपको एक मल्टी बैगर रिटर्न दे, तो यहाँ पर ज़रूर आप लोगों को इस स्टॉक को स्टडी पर्पज़ से अपने पोर्टफोलियो में एक एक करके दो दो करके अपने रिस्क के अनुसार यहाँ पर बाय कर कर चलना है, क्योंकि यहाँ पर एक माइक्रो कैप कंपनी है तो यहाँ पर रिस्क ही बहुत ज़्यादा यहाँ पर हमको दिखाई देता है इस तरह की कंपनियों में। तो अपने रिस्क के अनुसार इस स्टॉक को बाय करें। और एक बात और, यहाँ पर मैं हमेशा कहता हूँ कि जब भी किसी कंपनी में निवेश करें तो एक बार खुद की रिसर्च ज़रूर कर लिया करें। बाकी इस इस चैनल पर हमें आपको उन स्टॉक के बारे में ही बताता हूँ जहाँ पर आप ट्रेडिंग के ज़रिए कुछ प्रॉफिट भी जनरेट कर सकते हैं। तो अगर आप एक ट्रेडर्स हो, आप एक लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हो, तो यह ज़रूर इस चैनल को जाओ तो सब्सक्राइब भी यहाँ पर कर सकते हो। और एक ऑफर भी आप लोगों के लिए, जो भी हमारे पेड सर्विसेज हैं सेवन डेज के लिए डेमो के तौर पर फ्री ऑफ कॉस्ट मिल रही है, लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दी जाएगी, वहाँ से जाकर आप लिंक को ज्वाइन कर कर हमारे सेवन डेज डेमो ट्रेडिंग का आनंद भी यहाँ पर ले सकते हो। Thank you for watching this video. जय हिंद, जय भारत।